आज की टॉप हेडलाइंस कुछ इस प्रकार है। GE Aerospace ने Hindustan Aeronautics Limited के साथ MOU साइन किया है ताकि भारतीय वायुसेना के लिए लड़ाकू जेट इंजन निर्मित किए जा सकें। DRDO और L&T ने भारतीय नौसेना के पासवेदनिक उपनविरामी प्रचालन AIP प्रणाली की स्वदेशीकरण के लिए हाथ मिलाए हैं। भारत के समुद्री प्रक्षेपित अनमैन विमान प्रणाली SLUAS के विकास का आरंभ 2023 के अंतिम महीनों में होने वाला है। भारतीय सेना द्वारा स्ट्राइकर आर्मर्ड वाहन की खरीद और स्थानीय उत्पादन का समर्थन। Biden प्रधानमंत्री मोदी ने MQ-9 रीपर Predator drone की खरीद की योजना का स्वागत किया। GE Aerospace ने Hindustan Aeronautics Limited के साथ MOU साइन किया है ताकि भारतीय वायुसेना के लिए लड़ाकू जेट इंजन निर्मित किए जा सकें। GE Aerospace ने आज एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग MOU के साथ Hindustan Aeronautics Limited हाल के साथ हस्ताक्षर किए हैं ताकि भारतीय वायुसेना के लिए लड़ाकू जेट इंजन निर्मित किए जा सकें। सरकारी घोषणा के अनुसार यह समझौता GE Aerospace के F चार सौ चौदह इंजन के संयुक्त उत्पादन की संभावना शामिल करता है और GE Aerospace अमेरिकी सरकार के साथ मिलकर इसके लिए आवश्यक निर्यात प्राधिकरण प्राप्त करने के लिए काम कर रही है। यह प्रयास भारतीय वायुसेना के लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट MK2 कार्यक्रम का हिस्सा है। DRDO और L&T ने भारतीय नौसेना के पासवेदनिक उपनविरामी प्रचालन AIP प्रणाली की स्वदेशीकरण के लिए हाथ मिलाए हैं। लार्सन एंड टॉब्रो L&T और DRDO ने भारतीय नौसेना के कलवारी श्रेणी के उपनविरामी प्रचालन AIP प्रणाली के लिए दो मॉड्यूल की स्थापना के लिए एक समझौता पर हस्ताक्षर किए हैं। इस समझौते के दस्तावेजों को L&T defence के कार्यकारी उपाध्यक्ष और प्रमुख श्री अरुण टी रामचंदनी और नौसेना सामग्री अनुसंधान प्रयोगशाला NMRL के निदेशक श्री पी रोजाटकर के सामक्षिक मौजूदगी में एकत्रित किया गया। ये मॉड्यूल NMRL के द्वारा स्वदेशी रूप से विकसित ईंधन सेल आधारित AIP प्रणाली का मूल हिस्सा है, जिसमें L&T प्रमुख उद्योगी साझेदार है। भारत के समुद्री प्रक्षेपित अनमैन विमान प्रणाली SLUAS के विकास का आरंभ 2023 के अंतिम महीनों में होने वाला है। L&T और new space research and technologies द्वारा मिलकर विकसित की जाने वाली submarine launch unmanned aerial system SLUAS के विकासी परीक्षण लेट 2023 में शुरू होने की तैयारी में है। SLUAS परियोजना भारतीय नौसेना की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए एक नवाचारी ड्रोन प्रणाली है। SLUAS में उन्नत तकनीक और स्वचालित AI प्रणाली का उपयोग किया जाता है। यह ड्रोन उपमहाद्वीपीय प्रक्षेपण के लिए उन्नत सुविधाओं के साथ तैयार किया गया है और यह भारतीय नौसेना की समुद्री क्षमताओं में सुधार करेगा।
भारतीय सेना द्वारा स्ट्राइकर आर्मर्ड वाहन की खरीद और स्थानीय उत्पादन का समर्थन। भारतीय सेना इंटरिम आर्मर्ड वाहन आईएवी कार्यक्रम के तहत संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा पेश किए गए स्ट्राइकर आर्मर्ड वाहन की खरीद और स्थानीय उत्पादन के समर्थन का व्यक्त किया है। सेना एक ऐसे आर्मर्ड वाहन की तलाश में है जो सैनिकों के परिवहन, पूर्वानुमान, युद्ध सहायता और बढ़ी हुई गतिशीलता जैसी विभिन्न भूमिकाओं को पूरा कर सके। इंटरिम आर्मर्ड वाहन आईएवी कार्यक्रम के तहत स्ट्राइकर आर्मर्ड वाहन की खरीद और स्थानीय उत्पादन का प्रस्ताव मंत्रालय ऑफ डिफेंस एमओडी द्वारा विचाराधीन है। इस सौदे के प्रस्तावित सौदे की क्षमताओं, लागत प्रभावता और दीर्घकालिक रणनीतिक लाभों की एक संपूर्ण मूल्यांकन पर निर्णय निर्भर करेगा। Biden प्रधानमंत्री मोदी ने MQ nine Reaper Predator drone की खरीद की योजना का स्वागत किया। अमेरिकी राष्ट्रपति जो Biden और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत की MQ nine Reaper Predator drone खरीद की योजना का स्वागत किया। M Q nine B L U A V जो भारत में बनाया जाएगा, लंबे समय तक उड़ सकता है और भूमि और समुद्री क्षेत्रों में भारतीय सशस्त्र सेना की इसर क्षमताओं को बढ़ावा देगा। इसके साथ ही जनरल एटॉमिक्स भारत में एक कॉम्प्रिहेंसिव ग्लोबल एमआरओ सुविधा स्थापित करेगा। यह समझौता भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा और निगरानी क्षमताओं को मजबूत करेगा और चीन के साथ सीमा क्षेत्र को भी सम्मिलित करेगा।